Hello friends, welcome to knowledge runner. दोस्तों, कोई भी इंसान, चाहे वह गरीब हो या अमीर, जब उसकी तबीयत खराब होने लगती है तो उसे हॉस्पिटल जाना ही पड़ता है। ऐसा नहीं कि कोई बहुत पैसे वाला है या अमीर है तो उसे दवाई की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, पैसे से ही ठीक हो जाएगा या वह कभी बीमार ही नहीं पड़ेगा। और दवाई भी यह नहीं जानती कि कोई अमीर आदमी है तो उसे ज़्यादा लाभ मिलेगा और गरीब है तो कम। ऐसा भेदभाव दवाई बिल्कुल भी नहीं करती। ऐसे ही एक हॉस्पिटल में एक mbbs डॉक्टर था और उसके हॉस्पिटल में जो भी ज़रूरतमंद लोग आते उनका वह बहुत ही अच्छी तरह से इलाज किया करता था। लोग उस डॉक्टर को भगवान की तरह मानते थे और बहुत सारी दुआएं देते थे। उस डॉक्टर का केवल एक ही पुत्र था जिसे उसने बहुत ही लाड़ प्यार से पाला था। उसे क्या मालूम था कि आगे भविष्य में क्या होने वाला है। डॉक्टर का बेटा जब बड़ा हो गया तो वह भी mbbs की पढ़ाई करने के लिए विदेश चला गया और वहाँ खूब मेहनत करके mbbs की पढ़ाई में पास हो गया और उसे अवार्ड के रूप में गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया। mbbs की पढ़ाई पूरी होते ही वह लड़का अपने पिता के पास आ ही रहा था कि रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो गया और वह घटना स्थल पर ही दम तोड़ दिया। इस बात का पता जब डॉक्टर को चला तो वह दौड़े भागे अपने बेटे के पास गया, लेकिन उसे नहीं बचा पाया। डॉक्टर के बेटे का एक्सीडेंट जिस लड़के के साथ हुआ था उसे भी उसी डॉक्टर के हॉस्पिटल में लाया गया था, लेकिन उस लड़के के पेरेंट्स को पता नहीं था कि उसी लड़के के पिता का यह हॉस्पिटल है। जब नर्स ने हॉस्पिटल से डॉक्टर को फ़ोन लगाया तो उस समय वह डॉक्टर अपने बेटे का अंतिम संस्कार करने ही जा रहा था, लेकिन वह उसे वहीं छोड़कर पहले हॉस्पिटल में आया और उस लड़के का इलाज करना शुरू किया। डॉक्टर को आने में देरी हुई ऐसा समझकर उस लड़के के पेरेंट्स डॉक्टर के ऊपर बहुत गुस्सा किए। उन्होंने कहा, यदि आपका बेटा होता तो क्या आप ऐसे ही लापरवाही करते? हॉस्पिटल में आए प्रत्येक मरीज का देखभाल करना एक डॉक्टर का कर्तव्य होता है। आपको क्या पड़ी है किसी के दुख दर्द से? इतना सुनकर भी डॉक्टर साहब उन्हें कुछ भी जवाब नहीं दिए और ऑपरेशन थिएटर में जाकर चुपचाप इलाज करने लगे, यह सोचकर कि मेरा बेटा तो इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन शायद मेरे द्वारा इलाज करने से इनका बेटा जीवित रह सकता है। और उन्होंने बहुत मेहनत करके उस लड़के का इलाज किए। लड़के को खून की ज़रूरत थी तो डॉक्टर साहब ने स्वयं अपना खून निकालकर उसे चढ़ा दिया, क्योंकि वहाँ आए जितने लोग थे उनका किसी का भी ब्लड ग्रुप उस लड़के के ब्लड ग्रुप से नहीं मिलता था, केवल उस डॉक्टर का ही ब्लड ग्रुप मिला। यह बात उस लड़के के पेरेंट्स को पता नहीं चली। डॉक्टर साहब ने ऑपरेशन किया और नर्स को समझाकर जल्दी जल्दी बाहर जाने लगे। लड़के के पेरेंट्स ने पूछा, क्या हुआ डॉक्टर साहब? तो डॉक्टर साहब ने मुस्कुराते हुए कहा, आपका बेटा अब खतरे से बाहर है।
भगवान का लाख लाख शुक्र है कि आपका बेटा बच गया। फिर लड़के के पेरेंट्स ने पूछा, हमारा लड़का कब तक ठीक हो जाएगा? हम उसे कब तक घर ले जा सकते हैं? उसे खाने में क्या क्या देना है? लेकिन डॉक्टर साहब ने सिर्फ इतना ही कहा, नर्स आपके सारे सवालों का जवाब दे देगी, और वह जल्दी से हॉस्पिटल से बाहर चले गए। उस लड़के के पेरेंट्स डॉक्टर साहब का व्यवहार देखकर एकदम भड़क गए। उन्होंने कहा, यह डॉक्टर कितना घमंडी है, ठीक से बात करना भी जरूरी नहीं समझते। इस पर वहां खड़ी नर्स के आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, आप लोग शांत हो जाइए, डॉक्टर साहब अपने बेटे का अंतिम संस्कार करने जा रहे हैं, लेकिन मैंने जैसे ही फ़ोन किया वे पहले यहाँ आए और आपके बेटे का इलाज किए और यहाँ तक कि अपना खून भी आपके बेटे को दिए हैं, और अब वे अपने बेटे का अंतिम संस्कार करने के लिए गए हैं। डॉक्टर साहब अपने बेटे को तो नहीं बचा पाए, लेकिन आपके बेटे का इलाज उन्होंने समय रहते जरूर कर दिया। इतना सुनते ही वहां खड़े सभी लोगों के आंखों में आंसू आ गए। सभी लोगों ने नर्स से माफ़ी मांगा। इस पर नर्स ने कहा, माफ़ी मांगना ही है तो डॉक्टर साहब से मांगिए, क्योंकि उन्होंने जो काम किया है शायद आम लोगों के बस की बात नहीं है। इतना सुनते ही उस लड़के के पेरेंट्स ने संकल्प लिया कि हम केवल माफ़ी ही नहीं मांगेंगे, बल्कि उस लड़के को भी डॉक्टर साहब का पुत्र के रूप में डॉक्टर साहब को सौंप देंगे। डॉक्टर साहब जब अपने पुत्र का अंतिम संस्कार करके वापस हॉस्पिटल आए तो उस लड़के के पेरेंट्स हाथ जोड़कर खड़े हो गए और रोते हुए माफ़ी मांगने लगे। डॉक्टर साहब ने उन्हें समझाया कि उन्हें उनकी किसी भी बात का कोई बुरा नहीं लगा, शायद उस जगह कोई भी होता तो ऐसा ही कहता, इसलिए आप लोग शांत हो जाइए। इस प्रकार डॉक्टर साहब ने उन लोगों को माफ़ कर दिया। अब वह लड़का भी धीरे धीरे ठीक होने लगा। उस लड़के को जब यह सारी बातें पता चली तो वह भी डॉक्टर साहब के साथ एक पुत्र की तरह व्यवहार किया और पूरी जिम्मेदारी के साथ उनके साथ काम करता रहा। डॉक्टर साहब को भी मन में एक बात की खुशी थी कि वे अपने बेटे को तो नहीं बचा पाए, लेकिन किसी के बेटे को जीवन दान जरूर दिए, जिससे किसी माँ बाप की गोदी सूनी नहीं रही। तो दोस्तों, देखा आपने कि लोग कहते हैं ना कि डॉक्टर भगवान का ही रूप होता है, तो वास्तव में डॉक्टर ने भगवान के रूप में उस लड़के की जान बचा लिए। और एक सच्चा डॉक्टर वही होता है जो वास्तव में सही समय में सही इलाज करके अपनी जिम्मेदारी के साथ मरते हुए का जान बचा ले। तो दोस्तों, आज की यह कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। हमारे इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं इसी प्रकार के motivational video के साथ, तब तक के लिए take care, bye, thanks for watching.